सेक्स प्रॉब्लेम के लिए होमोपैथिक मेडिसिन एगनेस कैस्टेस को किस तरह से इस्तमाल करना चाहिए उसको इस्तमाल करने का सही तरीका क्या है ये मैं आज आपको बताने वाला हूँ ताकि उस मेडिसिन का आपको 100% बेनिफिट भी मिल सके और उसका कोई साइड एफेक लेकिन उसका पूरा 100% बेनिफिट आपको मिल नहीं पाता है तो हर चीज को करने का एक सही तरीका होता है उस वे को जब तक आप फॉलो नहीं करेंगे तब तक आपको उस चीज का बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला तो आज इस वीडियो में मैं आपको एगनस कैस्टेस होती है लेकिन यह एग्रावेसन जो है यह साइड एफेक्ट से कुछ कम नहीं है बलकि बहुत जादा ही होता है और होमेपतिक एग्रावेसन क्या होता है कैसे होता है अगर आपको यह जानना है तो इस चैनल को उपर मेरा वीडियो बना रखा है हमने उससे आप देखिए त सब आपको कौन सी मेडिसन लेनी है यह भी मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में दोस्तों एग्रेस कैस्ट है जोमेपैथी की यहां समस्या के लिए सेक्स प्रॉबलम के लिए एक बहुत ही बढ़िया मेडिसन है इस मेडिसन की नहीं बताओंगा मैं आपको सिंप मेडिसिन को लेने का सही तरीका बताऊंगा अगर आपको यौन समस्या है तो आप बिलकुल इस मेडिसिन को इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन कैसे इस्तमाल करना है यह मैं आपको बताऊंगा आपको इस मेडिसिन को इस्तमाल करने के लिए ज्यादा साइलेंट सिंटम्स की आपको दरकार नहीं है सिर्फ एक ही बात पर इस मेडिसिन को आप ले सकते हैं अगर आपको पता है कि आपका लिंग की अंदर सही से कड़कपन नहीं आ रहा है इरेक्शन नहीं हो रहा है आपका अंदर सेक्स की डिजायर कम हो रहा है आपका टाइमिंग सही नहीं है तो इसी बात पर आप इस medicine को इस्तिमाल कर सकते हैं, आपको बाकी silent symptoms जानने के दरकार नहीं है, तो आप हमेशा इस medicine को अगर इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो agnes castres को जो 6 potency है, जो 6 potency है, उसी से आप start करिए, आपको starting में ही 30, 200 और 1M में नहीं जाना है, आप सिधा agnes castres को 6 CH potency में लेकर और उसका दो बुन सुभे, दो बुन दो फैर को, दो बुन साम को लीजिए, और एक चम्मच या दो चम्मच पानी के साथ ही आपको मिला कर लेना है, बहुत लोग जो है direct jeep पर डाल देते हैं, मैंने भी बहुत सारे वीडियोस में कहा है कि direct jeep पर डाल लीजिए, लेकिन य जो है सही तरीका पूरी तरह नहीं है, होमेपतिक मेडिसिन अगर डालूशन में लेते हैं, हमेसा एक चम्मच या दो चम्मच पानी के साथ ही एक बुन्द या दो बुन्द आप मिला कर लिया करें, इससे सबसे बेस्ट आपको रेजल्ट आपको मिलता है, और मेडिसिन का अग्रावेशन भी आपको नहीं होता है, डॉक्टर हैनमान नहीं यहीं चीज कहा है, तो एगनेस कैस्टरस को 6 पोटेंसी में आप 2 हफते इस्तमाल करें, सुभे दो फैर साम, दो दो बुन्द, एक चम्मच या दो चम्मच पानी के साथ मिला कर आप पिया करें, और जैसे अग्रावेशन भी आपको नहीं होता है, तो एगनेस कैस्टरस को 6 पोटेंसी में लेते हुए, आपका 2 हफता हो जाते है, तो उसके बाद अगला एक हफता, आप कोई भी और मेडिसिन ना ले, एक हपता ग्याप देकर, आप एगनेस कैस्टरस को 30 पोटेंसी पोटेंसी पो कोई और मेडिसिन ना ले, और एक हपता ग्याप देने के बाद, आपको फिर उसके बाद एगनेस कैस्टरस को 200 पोटेंसी में लेकर आना है, 200 पोटेंसी में आपको लेकर आना है, और एगनेस कैस्टरस 200 को आपको continue एक हपता लेना है, दो हपता इस्तमाल नहीं करना है इस क दना है कोई भी हैपको मेंडिसिन इस्तवाल नहीं करना अधेस्टे drinks 200 खाने के बाद आपको तीन हफ्ता इस्तिमाल नहीं लगारना 숲 एक आप खुद भाथ ये आनलाइस करीए उस समय आपको कैसा था और आपको कंडिशन कैसा है आप बिलकुल देख पाएंगे कि आपका अंदर बहुत बड़ी हाँ इंप्रूमेंट हो चुका है या तो एकदम 80% 90% तक इंप्रूमेंट हो चुका है या moderate improvement 50% तक आपको इंप्रूमेंट हुआ है या आप देख पाएंगे कि डामियाना मदर टिंचर और जिंसिंग मदर टिंचर इन दोनों मेडिसिन को आप इस्तमाल करेंगे लंबे समय के लिए कम से कम तीन से चार मेने के लिए तो आपका प्रॉबलम पूरी तरह सौट आउट हो जाएगा डामेन मदर टिंचर को सुभे साम लीजिए और जिंसिंग मदर टिंचर को दो फैर और रात को लीजिए 15-15 बूंद लीजिएगा हाप काप या एक काप नॉर्मल पानी के साथ मिला कर पी लीजिएगा रहा बात उन लोगों का जिन लोगों के इंप्रूमेंट 10-20% या 30% तक हुआ है आप लोग एगनेस कैस्टेस 1M में एक डोस ले एक डोस मतलब एक बूंद अब लीजिए एक चमच पानी के साथ मिला कर फिर आप देखिए कि आप 1M लेने के बाद आपका अंदर क्या चेंजेस आ रहा है अगर आपको 10% 20% 30% तक इंप्रूमेंट मिल चुका था जैसे मैंने आपको बताया हुआ है उससाब से तो आपको 1M लेने के बाद आपको कम से कम 60-70% तक इंप्रूमेंट आपको होना ही चाहिए और हो भी जाएगा जहां तक हमने इतने साल पैक्टिस के दोरान देखा है 1M देने के बाद आपको इंप्रूमेंट आपको कम से कम 70-60% तक होना ही होना है फिर उसके बाद आपको जिनसिंग और डामियाना के इस्तमाल करना स्टार्ट कर देना है जैसे मैंने प्रिवियस केस में बता हुआ है वैसे आपको भी करना स्टार्ट कर देना है कंटिनू तीन से चार महने इस्तमाल करें फिर उसके बाद बंद कर दे उसके बाद आपको जरूत पड़ीगी नहीं कोई मेडिसिन की आप देख पाएंगे कि आपका यौन समस्या पूरी तरह ठीक हो गया है तो दोस्तों ये होता है यौन समस्या के लिए एगनस कैस्टरस को इस्तमाल करने का सबसे सही तरीका इस तरह से इस्तमाल करेंगे एगनस कैस्टरस को तो इसका एगरावेशन आपको जिन्देगी में कभी भी नहीं होगा चाहे आप कितना भी सेंसिलिटीव पेसेंट क्यों नहीं हो और आपका प्रॉब्लम पूरी तरह ठीक भी हो जाएगा तो एगनस कैस्टरस को इस्तमाल करने का सबसे सही तरीका यही है जो हमने आज आपको बताए है इस तरह से इस्तमाल करिए आपका प्रॉब्लम ठीक भी हो जाएगा और आपको इसका कोई एगरावेशन भी नहीं होगा और अगर इस टॉपिक के रिगार्डिंग आपको मुझस्तोर को जान करें चाहिए तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स पर कमेंट करिए आपको वहाँ पर रिपलाई दे दिया जाएगा क्रिपिया वाट्साप पे आप मैसेज ना करें अगर आपको कुछ जान करी चाहिए तो आप इस वीडियो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करिए क्योंकि वाट्साप नंबर वही लोग के लिए होता है जो मुझसे परसनली मीट करके ट्रीटमेंट करना चाहते है या परसनली मुझसे ऑनलाइन कंसलेट करना चाहते है उन्हीं लोगे के लिए WhatsApp नमबर दिया गया है तो दोस्तों मैं वीडियो को ही प्लेंट करता हूँ तो थैंक्यों वेरी मॉच